नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। राजस्थान का Current Affairs हम पढ़ रहे हैं। जनवरी से मार्च वाली मैगजीन हमने समाप्त की, अप्रैल से लेकर जून वाली मैगजीन हमने समाप्त की। अब हम जुलाई से सितंबर का कंटेंट पढ़ रहे हैं, जिसमें दो मैगजीन इंक्लूड हैं, जिसको आप वॉल्यूम थ्री एंड वॉल्यूम फोर के नाम से जान रहे हैं। तो तीन और चार दोनों को एक साथ कंपाइल करके हम एक साथ पढ़ रहे हैं। कि इसका रीज़न ये है क्योंकि जो आपकी थर्ड वॉल्यूम है उसमें जुलाई और अगस्त का पार्ट है, और जो फोर्थ वॉल्यूम है उसमें अगस्त का कुछ पार्ट और सितंबर का पार्ट है, इसलिए दोनों को एक साथ मिला के जैसे कि हम तीन तीन महीने के सेट में पढ़ते हुए आ रहे हैं, इसी तरह से अब जुलाई और सितंबर का एक साथ पढ़ रहे हैं, यानी कि आपकी वॉल्यूम थ्री एंड वॉल्यूम फोर जो है वो एक साथ चल रहे हैं, जिनमें से दोनों वॉल्यूम का फर्स्ट चैप्टर था जो योजनाओं वाला वो समाप्त हुआ। दूसरा चैप्टर जो चल रहा है वो है रिपोर्ट, मुद्दे, घटनाएं, चर्चित व्यक्तित्व। उसमें भी जो दूसरा चैप्टर है थर्ड मैगजीन का वो आज की क्लास में समाप्त हो जाएगा। तो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन के साथ। पहला प्रश्न है, हाल ही में रूपाखेड़ा तथा तांबेसरा खनिज ब्लॉकों से मैंगनीज के खनन हेतु ब्लॉक आवंटन ई नीलामी निविदा जारी की गई। ये दोनों क्षेत्र निम्नलिखित में से किस जिले में अवस्थित हैं? तो जितना क्वेश्चन पूछा गया है उससे ज़्यादा इसमें जानकारी दी गई है। और जानकारी क्या दी गई है कि रूपाखेड़ा और तांबेसरा यहाँ से कौन सा खनिज मिला है, तो खनिज मिला है मैंगनीज। ये एक बात खास आपको याद रखनी है। इन दोनों क्षेत्रों के नाम याद रखने हैं, कौन कौन से, रूपाखेड़ा और तांबेसरा। अब क्या बात हुई है कि यहाँ ई नीलामी के लिए निविदा आमंत्रित की गई है, यानी कि पट्टे जारी करने के लिए प्रोसेस आगे चल रहा है। अब हमसे पूछा गया ये कौन से जिले में है, बांसवाड़ा, उदयपुर, राजसमंद या सिरोही। तो इसका उत्तर है बांसवाड़ा। बांसवाड़ा का एक क्षेत्र और है, कौन सा, काला खूंटा। ये नाम भी आप याद रखें। तो काला खूंटा से पहले से ही ये ई नीलामी या निविदा जारी कर दी गई है, यानी यहाँ से काम शुरू हो चुका है। और राजसमंद में एक क्षेत्र है कौन सा, नेगड़िया। ये भी इसी खनिज से संबंधित है, ई नीलामी से संबंधित बात है। कितना और कितना है, तो यहाँ खनिजों का जो भंडार है उसकी लगभग जो अनुमानित अनुमानित भंडार जो है वो है सत्रह मिलियन टन। और राजसमंद में मैंगनीज के जो अनुमानित भंडार हैं वो लगभग 2.16 मिलियन टन। ये जानकारियाँ इतनी डिटेल में इसलिए दी जाती है कि इतना भंडार है, इतना भंडार है, इसलिए ताकि आपको कम से कम इतना याद रहे कि मैंगनीज के बारे में बात हो रही है और कौन-कौन से जिलों से बात हो रही है। बांसवाड़ा और राजसमंद, राजसमंद का नेगड़िया क्षेत्र, बांसवाड़ा में काला खूंटा में पहले से शुरू हो चुका है ई निविदा का काम, और रूपाखेड़ा और तांबेसरा में अभी वहाँ मैंगनीज खनन के लिए प्रस्ताव है और नीलामी की प्रक्रिया शुरू होने के कगार पर है। तो दो नाम याद रखने हैं, रूपाखेड़ा, तांबेसरा, मैंगनीज और बांसवाड़ा, राजसमंद, नेगड़िया, काला खूंटा, बांसवाड़ा। बढ़ें आगे अगले प्रश्न की तरफ।
<coughs> हाल ही में खान विभाग ने जयपुर सहित छह शहरी क्षेत्रों में प्रधान व अप्रधान खनिजों के भंडार चिन्हित किए हैं तथा नगरीय विकास विभाग से समन्वय बनाते बनाते हुए समन्वय बनाते हुए खनन पट्टे जारी करने की अनुमति के प्रयास किए जा रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन से शहरी क्षेत्र में कौन से शहरी क्षेत्र वहां के संभावित खनिज से सुमेलित नहीं है? कहने का मतलब ये है, यहाँ भी वही बात है, जो शहरी क्षेत्रों में या ऑप्शन में जो जानकारी दी गई है उससे ज़्यादा जानकारी क्वेश्चन में दी गई है। अभी क्या हुआ है, जयपुर सहित ऐसे छह शहरी क्षेत्र हैं। शहरी क्षेत्र का मतलब केवल वो शहर नहीं, उसके आसपास का जो भी एरिया उस शहरी क्षेत्र में आता है, आसपास की जो भी छोटे मोटी जो कॉलोनी है या आसपास का क्षेत्र है, जो खाली पड़ी भूमि है, जो शहरी क्षेत्र में आता है, तो खनन विभाग ने पाया है कि वहाँ कुछ खनिज हैं तो उनको भी वहाँ से निकाला जा सकता है। इसके लिए नगरीय विकास विभाग के साथ एक समन्वय या एक सामंजस्य बनाने के प्रयास शुरू हो रहे हैं ताकि खनन पट्टे जारी कर दिए जाएं। अब आपसे पूछा यह जा रहा है कि कौन से क्षेत्र में कौन से खनिज मिले हैं, इनमें से आप बताएं कि कौन सा सम्मिलित नहीं है। तो जयपुर से चेजा पत्थर ये सही है, जोधपुर से सैंडस्टोन ये भी सही है, जैसलमेर से पीला पत्थर ये भी सही है। जैसलमेर जिन्होंने देखा है उनको पता होगा, जैसलमेर में सब पीला पीला ही पत्थर है। और अजमेर से लौह अयस्क, तो ये गलत है, यानी कि ये सम्मिलित नहीं है। तो कुल छह शहरी क्षेत्रों के लिए बात हो रही है, जिसमें से चार तो यहाँ लिखे हुए हैं, फिर दो शहरी क्षेत्र और कौन कौन से बचे, पांचवा बचा बीकानेर और छठा बचा भीलवाड़ा। ये छह शहरी क्षेत्र हुए। अजमेर का लौह अयस्क गलत है, तो अजमेर अजमेर से कौन सा, तो अजमेर में भी चेजा पत्थर और ग्रेनाइट, चेजा पत्थर और इसके साथ साथ ग्रेनाइट, ये अजमेर से मिले हैं। भीलवाड़ा में बॉल क्ले और सिलिका सैंड, और ये जो लोहा अयस्क यहाँ लिखा हुआ है ये किसका है, ये मिला है कहाँ, भीलवाड़ा में, लोहा अयस्क और इसके साथ <coughs> मेसनरी स्टोन, ये दोनों भीलवाड़ा से। क्लियर? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि पहली बार ऐसे छह शहरी क्षेत्र जहां से खनन का काम शुरू करने की अभी बात चल रही है और स्थानीय निकाय के विभाग के साथ या नगरीय विकास विभाग के साथ खान विभाग राजस्थान का समन्वय स्थापित कर रहा है, तो आपको उन छह शहरों के नाम पता होने चाहिए और उनसे कौन से जो खनिज हैं उनको निकालने की बात चल रही है वो पता होने चाहिए। तो छह शहर हैं जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, अजमेर, बीकानेर और भीलवाड़ा। और इनके संबंधित खनिज हैं जयपुर से चेजा पत्थर, जोधपुर से सैंडस्टोन, जैसलमेर से पीला पत्थर, अजमेर से ग्रेनाइट और चेजा पत्थर, और बीकानेर से बॉल क्ले और सिलिका सेंट, और भीलवाड़ा से लौह अयस्क और मेसनरी स्टोन। एक स्क्रीनशॉट ले लें, फिर बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, राजस्थान को विद्युत उत्पादन के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने हेतु हाल ही में छबड़ा व काली सिंध, छबड़ा व काली सिंध तापीय विद्युत परियोजनाओं में कुल 2120 मेगावाट क्षमता की तीन विद्युत उत्पादक यूनिट को अनुमति प्रदान की गई है। छबड़ा व काली सिंध क्रमशः कौन से जिलों में अवस्थित है? यहाँ भी जो पूछा गया है उससे ज़्यादा बताया गया है। क्या क्या बताया गया है कि विद्युत उत्पादन के क्षेत्र में संबंधित दो परियोजनाएं हैं और ये दोनों क्या हैं? तापीय विद्युत परियोजना है, यानी थर्मल इलेक्ट्रिक परियोजना ये है, जिसमें से नई जो तीन यूनिट आ, कितनी यूनिट स्थापित की जा रही है? तीन, और इनकी क्षमता कितनी होगी? 2120 मेगावाट। तो आपको ना केवल ये बल्कि ये सारी चीज़ें याद रखनी होती हैं कि छबड़ा और काली सिंध से तीन नई विद्युत परियोजनाएं, ये तापीय विद्युत यूनिट है, और नई जो परियोजना होंगी उनमें 2120 मेगावाट क्षमता की यूनिट लगाई जानी प्रस्तावित है। अब पूछा केवल इतना सा गया है कौन सा किस जिले में है। पहला ऑप्शन है झालावाड़ कोटा, दूसरा है कोटा बारह, तीसरा बारह झालावाड़ और चौथा है झालावाड़ बारह। यहाँ इस क्वेश्चन में एक और शब्द इंपॉर्टेंट हो जाता है, वो है क्रमशः, मतलब जिस क्रम में पूछा गया है उस क्रम में बताना है। तो पहले लिखा गया है छबड़ा, फिर लिखा गया है काली सिंध। तो छबड़ा कहाँ है? बारह में। काली सिंध कहाँ है? झालावाड़ में। तो इस तरह से कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी। अगर आपने इस शब्द को मिस कर दिया तो आप फोर्थ ऑप्शन भी टिक कर सकते हैं, आगे पीछे ही कर दिया झालावाड़ आगे, या मतलब झालावाड़ और छबड़ा ऐसे में मैच कर दिया, या काली सिंध और बारह, तो आपका ऑप्शन या क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो पूरे ध्यान से आपको प्रश्न पढ़ना है। अब जो तीन यूनिट लगाई जा रही हैं इनमें से जो दो तो लगाई जाएंगी कहाँ? छबड़ा, और एक है जो वो कहाँ? काली सिंध। छबड़ा में जो स्थापित की जाएगी उसकी क्षमता होगी एक यूनिट की 660 मेगावाट प्रत्येक की, और ऐसी कितनी है? ऐसी दो है। और काली सिंध में जो ये नई तापीय विद्युत परियोजना है लगाई जाएगी वो कितने यूनिट की? तो 800 मेगावाट। तो कुल 2120 हो जाएंगे, 660 प्लस 660 प्लस 800। तो इस तरह से तीन यूनिट स्थापित की जा रही हैं। कहाँ कहाँ? छबड़ा में दो और काली सिंध में एक, छबड़ा 12 में है, काली सिंध झालावाड़ में है। इसके साथ ही 2120 मेगावाट की तीन विद्युत उत्पादक यूनिट शुरू होने वाली है। इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर चलते हैं आगे अगले प्रश्न की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, राज्य सरकार और नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, इसको शॉर्ट में कहा जाता है NTPC, national thermal power corporation के मध्य हुए एक एमओयू के अनुसार राज्य में कितनी क्षमता का एक ultra mega renewable energy park विकसित किया जाएगा? इधर लिखा हुआ है एमओयू, एमओयू मतलब मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, जिसको हिंदी में कहते हैं समझौता पत्र। किस किस के बीच में हस्ताक्षरित किया गया है? एनटीपीसी और राज्य सरकार के बीच में। अब एनटीपीसी की भी एक सब्सिडरी कंपनी है, यानी इसकी भी एक कंपनी है जिसका नाम है एनटीपीसी आरईएल। इसका मतलब क्या है? National thermal power corporation renewable energy limited, ये इसका पूरा नाम है। इसी की सब्सिडरी कंपनी है national thermal power corporation renewable energy limited. इस कंपनी का राज्य सरकार के साथ समझौता हुआ है। इस समझौते के तहत एक ultra mega renewable energy park Rajasthan में विकसित किया जाना है और जिसकी क्षमता कितनी होगी? दस हज़ार मेगावाट, तो यानी कि बी उत्तर सही है। और इसके अनुसार यानी कि इस एमओयू के अनुसार कितना निवेश किया जाएगा एनटीपीसी द्वारा? तो पाँच हज़ार करोड़ रुपए, इतने करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा, जिसके साथ दस हज़ार मेगावाट का एक ultra mega renewable energy park विकसित किया जाएगा। क्लियर? एक लें स्क्रीनशॉट, फिर आगे चलें। अगला प्रश्न है, राजस्थान में पहली बार हाइड्रो पंप स्टोरेज से बिजली बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन से बांध पर हाइड्रो पावर प्लांट बनने जा रहा है? सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि पहली बार कुछ हो रहा है राजस्थान में। तो ऐसा केस जब भी पहली बार हो, बहुत सालों बाद हो, कोई चीज़ नौ साल बाद हुई, जैसे बाड़मेर में जो हुआ था क्या थार महोत्सव, या कोई पच्चीस साल बाद राजस्थान में आयोजन हुआ इस बार जयपुर में उत्तर क्षेत्रीय परिषद, तो ऐसे कोई चीज़ बहुत सालों बाद हो रही है या कोई चीज़ पहली बार हो रही है तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है। तो राजस्थान में पहली बार हाइड्रो पंप स्टोरेज से <coughs> बिजली बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन से बांध पर हाइड्रो पावर प्लांट बनने जा रहा है? तो इसका उत्तर है जवाहर सागर बांध। ये जवाहर सागर बांध कहाँ है, कौन सी नदी पर है? तो ये कोटा में है। और कोटा में कौन सी नदी है? कोटा में चंबल नदी पर ये बनाया जा रहा है जवाहर सागर बांध, जिससे उत्पादित होगी बिजली। और इस बांध से लगभग कितनी बिजली का उत्पादन किया जाएगा? तो लगभग 200 मेगावाट विद्युत का उत्पादन होगा, यानी कि प्रतिदिन लगभग 16 लाख यूनिट बिजली का उत्पादन, 16 लाख यूनिट बिजली प्रतिदिन यहाँ से उत्पादित होगी। और इस तरह का यानी कि हाइड्रो पावर प्लांट जैसा ये बनने वाला पहला प्लांट होगा जो कि जवाहर सागर बांध चंबल नदी कोटा पर विकसित किया जाएगा। इसको विकसित करने का जो काम राजस्थान सरकार ने किसने किसको दिया है वो है राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड। तो राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड द्वारा ये पूरा प्रोजेक्ट विकसित किया जाएगा, जिसमें लगभग 200 मेगावाट क्षमता का <coughs> ये प्रोजेक्ट होगा और प्रतिदिन 16 लाख यूनिट बिजली का उत्पादन किया जाएगा। कोटा चंबल नदी जवाहर सागर बांध। स्क्रीनशॉट ले लें, आगे चलते हैं। राज्य की पहली वर्चुअल कोर्ट कहाँ शुरू की गई? जोधपुर, जयपुर, उदयपुर या अजमेर। वर्चुअल कोर्ट एक तरह से आभासी कोर्ट, मतलब एक इसमें सामने एकदम बैठ के नहीं बल्कि एक तरह से या वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए या फिर ऐसे प्रोजेक्ट के जरिए जिसमें टेक्नोलॉजी का ज़्यादा से ज़्यादा यूज किया जाए। तो ये कहाँ शुरू की गई है? ये शुरू की गई है जयपुर में। ये मोटर व्हीकल से संबंधित जो भी कुछ ऐसे मामले हैं जिनको इजीली निपटाया जा सकता है, उन केस के लिए यातायात संबंधी कानूनों के किसी दुरुपयोग में या कानून तोड़ने के संबंध में ऐसे मामलों के निपटारे में ये कोर्ट शुरू की गई जयपुर में। और जो तत्कालीन कौन थे जयपुर के, जयपुर के नहीं राजस्थान के, राजस्थान हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश थे कौन थे? उनतालीसवें। बताएं आप कौन थे, पहले भी हम इनको पढ़ चुके हैं। वो थे एस एस शिंदे, एस एस शिंदे यानी कि संभाजी शिवाजी शिंदे, इनके द्वारा इसका आ, मतलब इसकी शुरुआत की गई एस एस शिंदे द्वारा, कहाँ? जयपुर में। ये उनतालीस में थे। चालीस में कौन है जो अभी वर्तमान है? कौन है चालीस में? पंकज मित्तल। तो इनके बीच में भी कोई है क्या? अब ये क्वेश्चन थोड़ा अजीब सा है, जब ये उनतालीस में ये चालीस में, तो इनके बीच में भी कोई बना क्या? तो बना है, क्योंकि वो थे कार्यवाहक। वो कौन है? एम एम श्रीवास्तव। कार्यवाहक हैं इसलिए उनको उस क्रम में कोई नाम नहीं दिया गया। ये क्वेश्चन हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। उनतालीस में थे ऐसे शिंदे, फिर कार्यवाहक बने और ये दो बार कार्यवाहक बन चुके हैं राजस्थान हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश। फिर चालीस में बने पंकज मित्तल, जो कि कब बने? चौदह अक्टूबर को। क्लियर? चलें आगे।
प्रदेश का पहला main line electric multiple unit train coach maintenance depot निम्नलिखित में से किस रेल मार्ग पर बनाया जा रहा है? यह है एम ई एम यू यानी कि main line electric multiple unit. ऐसी एक डीजल से चलने वाली ट्रेन का जो सेट होता है उसको डी ई एम यू भी बोलते हैं। ये इलेक्ट्रिक है यानी बिजली से चलने वाली ट्रेन का सेट है, मतलब उनके कोच का सेट है। तो ये कौन से रूट पर बन रहा है? जयपुर कोटा, जोधपुर अजमेर, जोधपुर फलौदी या जयपुर रींगस। ये है जयपुर रींगस, यानी यहाँ इन कोच के मेंटेनेंस का एक डिपो बनाया जा रहा है। कहाँ पर? जयपुर रींगस पर। और आ, उसका नाम क्या है, यानी कि वो रेलवे स्टेशन का नाम क्या है? तो रेलवे स्टेशन का नाम है भट्टों की गली, जहां पर ये मेंटेनेंस डिपो बनाया जाएगा। भट्टों की गली रेलवे स्टेशन जयपुर रींगस रेल मार्ग पर, जहां एम ई एम यू यानी कि main line electric multiple unit train का, ट्रेन कोच का मेंटेनेंस डिपो बनाया जाएगा। क्लियर? एक स्क्रीनशॉट ले लें फिर आगे चलें। हाल ही में राजस्थान में निवेश हेतु जापान की 11 कंपनियों के साथ 1338 करोड़ रुपए का एमओयू साइन किया गया। तो इन कंपनियों द्वारा निम्नलिखित में से कौन से क्षेत्रों में निवेश किए जाएंगे? तो इसमें भी जानकारी बहुत ज़्यादा है क्वेश्चन में। जैसे इतने करोड़ रुपए का एक समझौता पत्र एमओयू में बता चुका हूँ। जापान की 11 कंपनी है, तो जापान की 11 कंपनी और राजस्थान सरकार के साथ एमओयू यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया। और कौन से क्षेत्रों में यानी एरिया वो कौन कौन से हैं? नीमराना अलवर, गिलोट अलवर, छपरिया की ढाणी पाली या उपयुक्त सभी। इसका उत्तर है उपयुक्त सभी, यानी कि जापान की जो 11 कंपनियां हैं उन्होंने राज्य सरकार के साथ एक समझौता पत्र हस्ताक्षरित किया है कि इन सभी क्षेत्रों में वो जो औद्योगिक क्षेत्र है उनका विकास करेंगे। क्लियर? इसमें तो कुछ स्क्रीनशॉट जैसा है ही नहीं, ये तो केवल आपको आंसर याद रखना है कि ये तीनों नाम हैं जो ये याद रखने हैं, कहाँ का? नीमराना, गिलोट अलवर और छपरिया की ढाणी पाली। अगला प्रश्न है, केंद्रीय रक्षा मंत्री द्वारा हाल ही में निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर वीर दुर्गादास राठौड़ की प्रतिमा का अनावरण किया गया? पहला है खंडेला सीकर, दूसरा है कांकाणी जोधपुर, तीसरा है शाहपुरा भीलवाड़ा या चौथा है सलवा कला जोधपुर। ये सारे जो नाम हैं ये हमने पहले डिस्कस किए हैं। पहले यानी कि कब? जब हमने जनवरी से मार्च वाली मैगजीन पढ़ी थी। जैसे खंडेला में क्या था? यूरेनियम प्रोजेक्ट है जो प्रदेश का पहला, पहला कहाँ का? प्रदेश का, राजस्थान का पहला।
यूरेनियम प्रोजेक्ट। ये नाम मैंने इसीलिए लिखे हैं ताकि बार बार आपके रिवीजन में आते रहें। कांकाणी में क्या है ये बताएं आप, शाहपुरा में क्या है। कुछ दिन पहले हमने सुजस वाली क्लास में पढ़ा था, शाहपुरा में आ, ऐसा ही कुछ हुआ, यानी कि एक पैनोरमा बनाया जा रहा है किसका, वो है केसरी सिंह बारहट का, तो वो शाहपुरा। और इसका उत्तर क्या है, इसका है सलवां कला जोधपुर, जहां वीर दुर्गादास राठौड़ की पंच धातु से बनी हुई बारह फीट ऊंची बारह फीट ऊंची चौदह सौ ग्राम चौदह सौ किलोग्राम चौदह सौ किलोग्राम वजन की एक प्रतिमा स्थापित की गई है। और किसके सहयोग से, तो जोधपुर के ही निवासी हैं, लेकिन अब वो अमेरिका रहते हैं, एक तरह से कह सकते हैं जिनको एनआरआई या भारतीय मूल के हैं, जोधपुर के निवासी हैं लेकिन अमेरिका रहते हैं। नाम क्या है उनका, दिलीप करण है। ये जोधपुर के लेकिन अब अमेरिका में है, तो इसलिए मैं दोनों लिख रहा हूँ, इनके नाम क्या आ गया आप समझ जाएं, जोधपुर लेकिन वर्तमान में कहाँ है, अमेरिका। दिलीप करण, इनके सहयोग के द्वारा ये मूर्ति स्थापित की गई है। अनावरण किसने किया, रक्षा मंत्री द्वारा। एक और पैनोरमा बनाई जा रही है जो शाहपुरा में, वो जिसकी अभी घोषणा की गई है, और वो पैनोरमा किसकी होगी, पैनोरमा मतलब चित्रावली, और ये किसका, <coughs> केसरी सिंह बारहट। ये हमने सुजस में पढ़ा था अभी दो दिन पहले। अब जब मूर्ति वाली बात ही चल ही रही है, यानी कि एक मूर्ति यहाँ स्थापित की गई है, एक और मूर्ति वाली बात मैं आपको बता देता हूँ। एक और मूर्ति यानी कि विश्व की सबसे बड़ी, ये इंपॉर्टेंट चीज है, विश्व की, ये आगे आएगा क्योंकि हम सुजस में तो ये पढ़ चुके हैं, लेकिन इसका शिलान्यास यानी कि लोकार्पण हुआ था अक्टूबर में, तीस अक्टूबर के आसपास, तीस या इकतीस अक्टूबर को। तो अभी हम अक्टूबर तक पहुंचे नहीं है, लेकिन वहां आएंगे। इसका नाम है, इस मूर्ति का नाम पहले देखता हूँ, विश्व की सबसे बड़ी शिव प्रतिमा। आप में से कुछ लोग तो जानते भी होंगे जो रेगुलर पढ़ रहे हैं चीज़ें, या सुजस वाली क्लास पढ़ रहे हैं, या कहीं से भी राजस्थान का करंट पढ़ रहे हैं, वो जानते होंगे विश्व की सबसे बड़ी शिव प्रतिमा जिसका नाम दिया गया क्या, विश्वास स्वरूपम। विश्वास स्वरूपम इस मूर्ति का नाम दिया गया। ये विश्व की सबसे बड़ी शिव प्रतिमा है। इस बात पर खास ध्यान दें, ये दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति नहीं है। दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति यानी कि सबसे ऊंची मूर्ति जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति है, वो भी भारत में ही है, जिसका नाम है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। लेकिन ये शिव की सबसे ऊंची प्रतिमा है दुनिया भर में। तो दुनिया की सबसे ऊंची शिव प्रतिमा जिसका नाम है विश्वास स्वरूपम नाम दिया गया, ये कहाँ स्थापित की गई है? तो ये है गणेश की टीकरी, और ये कहाँ है? नाथद्वारा। और नाथद्वारा कहाँ है? राजसमंद। इसके बारे में, मतलब इस स्थान के बारे में एक ऐसी बात कही जाती है, यानी कि पौराणिक कथा है कि शिव भगवान कभी नाथद्वारा आए थे श्रीनाथ जी से मिलने, और जहाँ वो बैठे थे जिस जगह पर, उसी जगह को नाम दिया गया गणेश की टीकरी। मतलब जहाँ वो बैठे, जहाँ विराजे, उसका नाम है गणेश की टीकरी। अब वहीं ये मूर्ति, यानी कि उसी घटना को वापस एक तरह से दिखाने के लिए या प्रदर्शित करने के लिए उसी स्थान पर भगवान शिव की दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति स्थापित की गई है। विश्वास स्वरूपम उसका नाम दिया गया है। इसकी स्थापना में किनका सहयोग रहा, यानी कि फाइनेंशियली सपोर्ट जिनका रहा, वो निर्माता कौन है, तो वो कौन है? मिराज ग्रुप के कौन? मदन पालीवाल। कौन सा समूह इनका है? मिराज ग्रुप। तो फाइनेंशियल सपोर्ट इनका रहा। सारी चीजें मैंने बता दी। प्रतिमा की ऊंचाई कितनी है? तो तीन सौ उनसठ फीट ऊंचाई है। सारी चीजें मैंने बता दी। एक चीज मैं आपसे पूछ रहा हूं, वो मुझे बताना आप कमेंट्स में। अगर आप नहीं बता पाते हैं तो अगली क्लास में मैं डिस्कस करूंगा आपसे। मैं आपसे ये पूछ रहा हूं केवल इस मूर्ति के मूर्तिकार कौन है, यानी ये मूर्ति बनाई किसने। इस पे मैं क्वेश्चन मार्क लगा के छोड़ देता हूं। अगर आप नहीं बता पाएंगे तो नेक्स्ट क्लास में जब हम इसको वापस रिवाइज करेंगे तब इसका उत्तर मैं दूंगा। बाकी सारी चीज़ें जरूर याद रखें। विश्व की सबसे ऊंची शिव प्रतिमा, विश्वास स्वरूपम नाम, तीन सौ उनसठ फीट इसकी ऊंचाई, गणेश टीकरी पहाड़ी नाथद्वारा राजसमंद में। निर्माता यानी कि फाइनेंशियल सपोर्ट किनका है? मदन पालीवाल, मिराज ग्रुप। मूर्तिकार कौन है वो आप बताएं। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यह है, राज्य सरकार द्वारा हाल ही में कनकांचल और आदि बद्री क्षेत्रों को पूर्णतः खनन मुक्त क्षेत्र घोषित करके वन विभाग को हस्तांतरित कर दिया गया है। तो ये दोनों क्षेत्र किस जिले में अवस्थित हैं? अगर आप थोड़ा सा अपडेट रहते हैं और बहुत ज़्यादा अपडेट ना भी रहें, केवल समाचार भी पढ़ते हैं, तब भी आपको पता होगा कुछ दिनों पहले एक घटना हुई थी। एक साधु ने आत्मदाह कर लिया था, टावर पे चढ़ के वो नीचे कूद गए। कारण क्या था? वो चाह रहे थे कि ये पहाड़ी जो क्षेत्र है यहाँ पर खनन कार्य बंद हो। खनन कार्य बंद वो इसलिए चाह रहे थे क्योंकि ये भगवान कृष्ण से जुड़े हुए कुछ स्थल हैं, यानी कि पौराणिक कथाओं में इनका जिक्र है। तो कृष्ण की लीलाओं से जुड़े हुए ये पर्वत हैं, ये संबंधित क्षेत्र हैं। तो खनन कार्य से जो कृष्ण से जुड़ी हुई यादें हैं या जो स्मृतियां हैं भगवान कृष्ण से संबंधित, वो नष्ट हो रही थी। तो इस चीज़ से वो साधु आहत थे। उनमें से एक टावर पे चढ़ गया, उन्होंने आत्मदाह भी कर लिया। अब आपको बताना है कि ये दोनों क्षेत्र कौन से जिले में स्थित हैं। बहुत बड़ा हिंट मैं दे चुका हूं आपको, क्योंकि भगवान कृष्ण से संबंधित क्षेत्र राजस्थान में कौन से जिले में है, तो वो ब्रज एरिया है, ब्रज का क्षेत्र है, वो कहाँ है? अलवर, भरतपुर, कोटा या उदयपुर। तो ये है भरतपुर। अब इसमें जो आपकी बुकलेट है उसमें भरतपुर की दो तहसील दी गई हैं, उसमें लिखा हुआ है नगर और पहाड़ी तहसील।
तो उसमें लिखा हुआ है कि <coughs> ये जो क्षेत्र है यानी कि कनकांचल और आदिबद्री नगर और पहाड़ी क्षेत्र तहसील में है। इसमें मुझे डाउट है क्योंकि मेरे हिसाब से ये नगर और पहाड़ी नहीं, ये है डीग और कामा, क्योंकि जब ब्रज क्षेत्र की बात होती है तो पहाड़ी और नगर में ब्रज क्षेत्र, मतलब ब्रज क्षेत्र में पहाड़ी और नगर शामिल ही नहीं है, डीग और कामा। और अगर जो लोग उधर ही साइड के हैं यानी कि भरतपुर जिले के हैं और जो जानते हों, अच्छे से जानते हों इन दोनों एरिया को, वो कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि कौन सी तहसील में है, नगर पहाड़ी में या डीग कामा में, क्योंकि जहाँ तक मुझे याद है ये डीग और कामा की तहसील में है। क्योंकि सुजस वाली क्लास में भी जब हमने इस न्यूज़ को पढ़ा था तो हमने यही पढ़ा था, डीग और कामा के आसपास के जो क्षेत्र हैं उन्हीं में ही ये एरिया हैं दोनों, कौन कौन से, कनकांचल और आदिबद्री। तो आज की क्लास के क्वेश्चन इतने ही हैं। आज हमने 10 क्वेश्चन रखे हैं क्योंकि इसी के साथ ये वाला चैप्टर जो थर्ड मैगजीन का है जिसमें रिपोर्ट, मुद्दे, चर्चित व्यक्तित्व और घटनाएं कुछ हैं, वो यहाँ समाप्त होते हैं। अब पुरानी क्लास जो हमारी थी, दूसरा एक आज कम क्वेश्चन रखने का रीजन ये भी है कि मुझे बोलने में थोड़ी आज दिक्कत हो रही है, बार बार खांसी आ रही है, इसलिए मैंने क्वेश्चन आज 5 कम रखे हैं। रिवाइज कर लेते हैं पुरानी क्लास की। नीति आयोग द्वारा जुलाई 2022 में जारी किए गए भारत नवाचार सूचकांक 2021 के अंतर्गत बड़े राज्य यानी मेजर स्टेट की श्रेणी में राजस्थान को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो मैंने बताया था कि ये जो चारों स्थान है राजस्थान के ही हैं और नीति आयोग द्वारा ही जारी किए गए विभिन्न सूचकांकों के हैं। आपको ये चारों बहुत अच्छे से याद रखने हैं। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स यानी कि भारत नवाचार सूचकांक में राजस्थान को बड़े राज्यों में बारहवां स्थान मिला और बारह दशमलव आठ आठ राजस्थान का स्कोर था। इसमें जो दूसरी कैटेगरी थी एक, यानी कि north east and hill state यानी कि उत्तर पूर्वी और पहाड़ी राज्य, उनमें पहला रहा मणिपुर, और संघ शासित प्रदेश साथ ही शहरी जो राज्य हैं उनमें पहला रहा चंडीगढ़। राजस्थान को ग्यारहवां स्थान किसमें मिला था? नीति आयोग के ईपीआई यानी कि निर्यात तैयारी सूचकांक एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में। और राजस्थान को सत्रहवां स्थान किसमें मिला था? तो नीति आयोग के एसईसीआई यानी कि state energy and climate index में, यानी कि राज्य ऊर्जा व जलवायु सूचकांक में। और सोलहवां स्थान राजस्थान को नीति आयोग के हेल्थ इंडेक्स यानी कि स्वास्थ्य सूचकांक में मिला। और जिसमें राजस्थान को बारहवां स्थान मिला किसमें, आ, आ, कौन सा है ये, भारत नवाचार सूचकांक, उसमें पहला किसको मिला? कर्नाटक को। और लास्ट बड़े राज्यों में कौन रहा? छत्तीसगढ़। हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क यानी कि एन आई आर एफ 2022 में राजस्थान के चार शिक्षण संस्थान टॉप 100 की सूची में शामिल हुए। इनमें से सर्वश्रेष्ठ रैंक किसे प्राप्त हुई? तो सर्वश्रेष्ठ रैंक मिली थी बिट्स पिलानी को, जिसकी रैंक थी बत्तीसवीं। उसके बाद एम्स जोधपुर जिसकी रैंक थी छियासी, बनस्थली विद्यापीठ थी सत्यासी और एम एन आई टी थी इक्यानवे।
अगला प्रश्न, ट्रैवल एंड लेजर मैगजीन द्वारा जुलाई 2022 में जारी किए गए एक सर्वे के अनुसार दुनिया के टॉप टेन शहरों में भारत के किन दो शहरों को शामिल किया गया? तो इसमें भारत के दो ही शहर थे और दोनों ही राजस्थान से थे, जिसमें जयपुर को आठवां स्थान मिला और स्कोर था 90.67 और उदयपुर को दसवां स्थान मिला जिसका स्कोर था 90.22। पहला स्थान किसको मिला पूरी दुनिया में? तो मैक्सिको का शहर है ओक्साका। वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान महात्मा गांधी नरेगा योजना के तहत सर्वाधिक परिवारों को रोजगार उपलब्ध करवाने के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा जिला देश भर में दूसरे स्थान पर रहा? <coughs> देश भर में दूसरे पर रहा बाड़मेर, नागौर रहा देश भर में तीसरे पर और पूरे देश में पहले पर रहा ओडिशा का गंजाम जिला। बाड़मेर ने एक लाख इक्कीस हजार एक सौ इकसठ परिवारों को सौ दिन का रोजगार प्रदान किया। नागौर ने एक लाख चौदह हजार दो सौ पचानवे परिवारों को सौ दिन का रोजगार प्रदान किया। और 2022-23 के बजट द्वारा राज्य सरकार ने इस योजना के तहत 25 अतिरिक्त और दिन का रोजगार देने की घोषणा की, जिसको नाम दिया गया है मुख्यमंत्री ग्रामीण आजीविका योजना, ग्रामीण रोजगार आजीविका योजना, मुख्यमंत्री ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, ये सही नाम है। यह है महात्मा गांधी नरेगा योजना जो केंद्र सरकार की है, उसी में अब राज्य सरकार 25 अतिरिक्त दिन का रोजगार देगी, जिसका नाम है मुख्यमंत्री ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। और राजस्थान में एकमात्र ऐसी योजना है जो, या मतलब राजस्थान ही एकमात्र ऐसा है जो शहरी क्षेत्रों में भी रोजगार की गारंटी देता है, और उस रोजगार का नाम क्या है? इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। केंद्र सरकार की agriculture infrastructure and infrastructure fund योजना में उभरते राज्यों की श्रेणी में राजस्थान को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो राजस्थान को प्राप्त हुआ दूसरा। ये योजना क्या है? यानी कि केंद्र सरकार के का बनाया हुआ एक फंड है जिसमें अगर एग्रीकल्चर से रिलेटेड कुछ नवाचार करता है कोई राज्य तो उसको ब्याज अनुदान में तीन परसेंट की राहत दी जाएगी। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि एएआई द्वारा जनवरी से जून 2022 के लिए एक कस्टमर सेटिस्फेक्शन सर्वे रिपोर्ट जारी की गई। तो निम्नलिखित में से कौन से शहर के एयरपोर्ट ने देश भर में पहला स्थान प्राप्त किया? तो उदयपुर शहर के महाराणा प्रताप अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा साथ, इसके साथ ही संयुक्त रूप से बिरसा मुंडा एयरपोर्ट जो रांची का है, इन दोनों को इसमें फर्स्ट रैंक हासिल हुई। और ये जो ये इंडेक्स है या ये जो सर्वे है एक साल में दो बार जारी किया जाता है, क्योंकि ये है जनवरी से जून, ऐसे फिर जून से दिसंबर। राजस्थान महिला निधि संस्थान की स्थापना हेतु राजस्थान सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ समझौता हस्ताक्षरित किया गया? इस क्वेश्चन को कई बार देख चुका है और एक बार पूछा भी जा चुका है। तो ये है तेलंगाना के साथ। तमिलनाडु के साथ भी राजस्थान ने एक तरह का तमिलनाडु की तर्ज पर एक योजना लागू की है, वो कौन सी है? मुख्यमंत्री जीवन रक्षक योजना, वो तमिलनाडु की तर्ज पर है। और ये योजना किसके सहयोग के द्वारा? तो राजस्थान का राजीविका यानी कि राजस्थान ग्रामीण आजीविका विकास परिषद और स्त्री निधि तेलंगाना, इन दोनों के बीच में समझौता पत्र हस्ताक्षरित किया गया।
जिसके तहत महिलाओं को या महिला उद्यमियों को रोजगार स्थापना में मदद करता है, मतलब उन्हें ऋण देता है। 48 घंटे में ऋण प्रोवाइड कराया जाएगा अगर चालीस हज़ार तक का ऋण है, और अगर तीन लाख रुपए तक का ऋण है तो पंद्रह दिन के अंदर। झालावाड़ जिले के एक महिला स्वयं सहायता समूह द्वारा मधुमक्खी पालन करके शहद उत्पादन शुरू किया गया, तो मधुमक्खी झालावाड़ी शहद ब्रांड का शुभारंभ किया गया। इस स्वयं सहायता समूह को सरकार के किस संस्थान द्वारा सहायता प्राप्त है? तो यह है राजस्थान ग्रामीण आजीविका विकास परिषद यानी कि राजीविका। इसीलिए हमने राजीविका के बारे में थोड़ी चीज़ें पढ़ी थी। इसकी स्थापना हुई अक्टूबर 2010 में। अध्यक्ष हैं इसके मुख्यमंत्री यानी कि पदेन अध्यक्ष होते हैं, उपाध्यक्ष इसके होते हैं जो ग्रामीण विकास विभाग के मंत्री होंगे, और इसका प्रशासनिक नियंत्रण, इसका मतलब किसकी बात हो रही है? ये बात हो रही है राजीविका। तो राजीविका का प्रशासनिक नियंत्रण कौन करेगा? ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज विभाग राजस्थान। हाई स्पीड ट्रेनों के लिए भारत का पहला डेडिकेटेड टेस्ट ट्रैक निम्नलिखित में से कौन से जिले में बनाया जा रहा है? तो ये नागौर के नावा में बनाया जा रहा है। 35 किलोमीटर का ट्रैक है। इसके सभी स्टेशन सोलर एनर्जी द्वारा संचालित होंगे, यानी कि सभी स्टेशन ग्रीन स्टेशन होंगे। ग्रीन से मतलब ये नहीं होता है कि उनका कलर ग्रीन होगा, ग्रीन से मतलब ये है कि वो पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, यानी कि सभी सोलर एनर्जी से चलने वाले होंगे। और इस ट्रैक को तैयार करने का जो समय निर्धारित किया गया है वो है वर्ष 2024। हाल ही में राज्य सरकार द्वारा राष्ट्रीय स्तर के फॉरेंसिक साइंस संस्थान की स्थापना हेतु 15 एकड़ भूमि आवंटित की गई है। यह संस्थान कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये जोधपुर में स्थापित किया जाएगा। जोधपुर के सरदार पटेल पुलिस विश्वविद्यालय, साथ ही नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी जो गुजरात में है, दोनों के संयुक्त संचालन के द्वारा ये जो इंस्टीट्यूट है वो संचालित होगा। सितंबर 2022 को केंद्रीय गृह मंत्री द्वारा श्री तनोट मंदिर कॉम्प्लेक्स की नींव रखी गई। इस कॉम्प्लेक्स का संचालन तथा रख रखाव निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया? तो इसका वो संचालन और रखरखाव होगा बीएसएफ यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, उसके द्वारा। और जो केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय है वो इसके लिए बजट देगा। बॉर्डर टूरिज्म एक योजना है, यानी कि बॉर्डर से लगते हुए जो ऐसे क्षेत्र है जिनको पर्यटकों के लिए आकर्षक स्थल बनाया जा सकता है, उनके लिए केंद्र सरकार प्रयासरत है। उसी के तहत इस क्षेत्र को चुना गया तनोट माता मंदिर को। <coughs> अगला प्रश्न है, आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत राजस्थान के एक करोड़ स्कूली विद्यार्थियों द्वारा देशभक्ति गीतों का सामूहिक गायन करके विश्व रिकॉर्ड बनाया गया। इस कार्यक्रम का प्रारंभ निम्नलिखित में से किस गीत के द्वारा हुआ? तो इस रिकॉर्ड को कब बनाया गया? तो 12 अगस्त को सुबह 10 बजे सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूल के बच्चों ने, कक्षा नौवीं से बारहवीं के बच्चों ने छह गीतों को एक साथ गाया। इनकी शुरुआत हुई थी वंदे मातरम से। वंदे मातरम पहला गीत, फिर झंडा ऊंचा रहे हमारा, सारे जहां से अच्छा, फिर आओ बच्चों तुम्हें दिखाएं झांकी हिंदुस्तान की, और फिर हम होंगे कामयाब। और लास्ट में जो गीत था वो था जन गण मन अधिनायक जय है, यानी कि हमारा राष्ट्रगान। उसके साथ ये समाप्त हुआ कार्यक्रम।
Mahatma Gandhi Institute of Governance and Social Science ने अपने आधारभूत विकास और संस्थान को अंतर्राष्ट्रीय स्तर के रूप में विकसित करने हेतु निम्नलिखित में से किस संस्थान के साथ समझौता पत्र हस्ताक्षरित किया है? तो ये संस्थान है Tata Institute of Social Science. बाकी के जो ऑप्शन है वो भी कभी ना कभी हमने पढ़े थे, जैसे कॉर्वर्स इंडिया का एक इनोवेशन है मेरा पैड, जो कि बांस के कपड़े से बना हुआ पैड है, तो राजस्थान सरकार इसको उड़ान योजना में शामिल करने पर विचार कर रही है। वेदांता समूह और आंगनवाड़ी केंद्रों के साथ नंदघर, एल एन टी कंपनी का नागौर की स्थानीय प्रशासन के साथ अभियान प्रकाश, सारी चीज़ें हम पहले पढ़े हुए हैं। राजस्थान के पहले सुव्यवस्थित मोटर मार्केट का लोकार्पण निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर? तो ये कोटा एरोड्रम सर्किल के पास। हाल ही में राजस्थान डोमेस्टिक ट्रेवल मार्ट के दूसरे संस्करण का आयोजन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया? कला व संस्कृति विभाग, राजस्थान पर्यटन विभाग, Rajasthan Federation of Hospitality and Tourism in Rajasthan यानी कि एफ एस टी आर। तो इसका आंसर है बी एंड सी, यानी कि पर्यटन विभाग राजस्थान और एफ एस टी आर दोनों इनके द्वारा ये। और ये आयोजित कब हुआ? <coughs> तो ये 22 से 24 जुलाई 2022 में इसका आयोजन किया हुआ किया गया। तो यहाँ तो आज और कल दोनों की क्लास समाप्त होती है। बाकी कमेंट्स में मुझसे किसी ने पूछा था, एक क्वेश्चन तो पहले आप लोगों ने पूछा था जो वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना से संबंधित था कि ये चौदह स्थान है या पंद्रह स्थान है, वो मैं कल आपको बता चुका हूँ। पूरी योजना मैंने यहाँ एज it is जो सुजस वाली क्लास थी वहाँ से यहाँ मैंने कॉपी करके आपको दिखाई थी कि कुल पंद्रह स्थान है, जिसमें रेल मार्ग द्वारा है चौदह और एक है हवाई मार्ग द्वारा, और जो भारत के अंदर है वो भी चौदह ही हैं जो कि रेल मार्ग द्वारा है, और भारत के बाहर केवल एक है, वो कौन सा है? काठमांडू नेपाल में पशुपतिनाथ मंदिर, और हवाई मार्ग द्वारा भी केवल एक वही संस्थान है। अब एक कमेंट ये भी था कि खेलो इंडिया एडिशन को लेकर बात है कि खेलो इंडिया, जबकि उसमें इतने कंफ्यूज होने की कोई बात नहीं है, बहुत ही साधारण सी बात है, खेलो इंडिया यूथ गेम, और उसमें कंफ्यूजन क्या है? कंफ्यूजन केवल इतना सा है, इसका जो चौथा संस्करण था वही तो हमने पढ़ा है अभी फोर्थ, तो चौथा संस्करण है, उनका कंफ्यूजन ये है कि ये 2021 वाला है कि 2022 वाला है। इसमें आपको परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जैसे आपने सुना टोक्यो ओलंपिक 2020, लेकिन क्या वो 2020 में आयोजित हुआ? नहीं, क्योंकि बीच में क्या आया था, कोविड। तो कोविड के टाइम पे ही ये गेम के साथ क्या हुआ, इसका टाइटल तो यही है, यानी टाइटल तो यही है खेलो इंडिया यूथ गेम 2021। खेलो इंडिया यूथ गेम का जो पहला संस्करण था वो शुरू हुआ 2018 में पहला, तो फिर दूसरा कब होगा? ये वार्षिक आयोजन होना था इनका, तो हर साल होना था। दूसरा होगा 19 में, तीसरा होगा 2020 में, और चौथा कब होगा? तो 2021 में आयोजित होना था।
तो चौथे संस्करण का नाम क्या है? खेलो इंडिया यूथ गेम 2021। संस्करण का टाइटल यही है, लेकिन क्या हुआ, ये 21 में आयोजित हो नहीं पाया क्योंकि बीच में आ गया कोविड, उसके कारण तीन बार इसकी तिथियां बदली गईं और फाइनली जब इसका आयोजन हुआ वो जाके हुआ 4 से लेकर 13 जून 2022 में। तो आयोजन हुआ 2022 में, लेकिन गेम कब के हैं? 2021 वाले, यानी टाइटल वही चला रहा है। कोविड की वजह से सारे प्रोग्राम में यही हुआ है, तो इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। गेम का नाम वही है, जैसे टोक्यो ओलंपिक 2020 बोलेंगे लेकिन आयोजन हुआ 2021 में, इसी तरह से इसका नाम बोलेंगे यही Tokyo Khelo India youth game 2021, fourth edition यही है। कहाँ हुआ? पंचकुला, हरियाणा। इसकी मेजबान सिटी ये कौन सी चुनी गई? पंचकुला, हरियाणा। उद्घाटन किसने किया था? तो गृह मंत्री। कौन है भारत के गृह मंत्री? श्री अमित शाह। इनके द्वारा चौथे संस्करण का उद्घाटन किया गया। पंचकुला हरियाणा को मेजबान शहर घोषित किया गया। ये जो पहला, दूसरा और तीसरा है, चलो ये भी बता देता हूँ। पहला कहाँ हुआ? दिल्ली। दूसरा कहाँ हुआ? पुणे। तीसरा कहाँ हुआ? गुवाहाटी। ये यानी कि ये इसके मेजबान शहर है। और चौथा हरियाणा का पंचकुला। क्लियर? अब तो बात क्लियर हुई, क्योंकि ये कमेंट था, मैं एक बार देखता हूँ, ऋतु अग्रवाल, और इन्होंने ये कमेंट पहले भी एक क्लास में पूछा है, तब मैं आपको, और मैंने इसका आपको आंसर भी दिया है कमेंट्स में, लेकिन बाई मिस्टेक या कुछ ऐसा हुआ है, कुछ टेक्निकल एरर है कि वो मेरा कमेंट जो है वो अपडेट नहीं हो पाया, यानी कि आपको शो नहीं कर रहा होगा। लेकिन मैंने यही सारी चीज़ें आपको कमेंट में वापस रिप्लाई भी की थी, लेकिन वो पहुंची नहीं आप तक, तो आज मैंने इसको क्लियर कर दिया है। अब ऐसी चीज़ों में आपको परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि डेट वाली जो चीज़ें हैं वो सबको पता है कि कोविड के कारण डेट आगे बढ़ आगे बढ़ गई, डेट्स तो चेंज हुई, लेकिन क्या हुआ, उस टाइटल का नाम वही रह गया, टाइटल का नाम 2021 ही है, हुआ आयोजित 2022 में। आप हर आयोजन में ऐसा देख रहे होंगे, केवल कोविड की भी बात हटा दें हम तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी, जैसे ये इंडेक्स है वर्ष 2021 का और इसको जारी किया गया 2022 में, इसलिए अगर ऐसी कोई बात होती है तो क्वेश्चन में डिटेल में लिखा हुआ आएगा कि ये इंडेक्स, जैसे नीति आयोग द्वारा जारी भारत नवाचार सूचकांक 2021 क्लियर लिखा होगा, जो कि 2022 में जारी किया गया, मैं राजस्थान को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ। तो इस तरह की चीज़ें होंगी, उनसे आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। एक और चीज़ जो आप लोग बार बार पूछ रहे थे, उसका ये समाधान हो गया है। और आप बार बार क्या पूछ रहे थे कि जो Current Affairs की बुकलेट है कौन सी है, वॉल्यूम टू किसी को नहीं मिल रही मार्केट में, किसी ने कहा हमें थर्ड नहीं मिल रही, किसी ने कहा हमें फोर्थ नहीं मिल रही, किसी ने कहा कि हमारी जो है एप्लीकेशन उस पर नहीं चल रही है या हम डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं। तो अब ये आपको एक एक जो अलग अलग पार्ट्स हैं उनके लिए परेशान नहीं होना पड़ेगा, उन सबको कंपाइल करके अब वार्षिक अंक आने वाला है कुछ दिन में। तो ये अब प्रिंटिंग प्रेस में जा चुका है यहाँ से, तो अगले एक दो दिन में आपको मिलना भी शुरू हो जाएगा, जिसमें जनवरी से लेकर नवंबर तक का सारा Current Affairs रखा गया है। जो हम यह क्लास में पढ़ रहे होते हैं ये इसी पर आधारित है। इसमें सारा ये जो है मैटर जो है वो <coughs> थ्योरेटिकल फॉर्म में यानी कि पैराग्राफ में लिखा हुआ है और हम उसी पे आधारित ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर आप लेना चाहें, क्योंकि अगर आप ये क्लास देख रहे हैं इसका मतलब आप अपना टाइम यहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, और अगर आप अपना टाइम यहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं तो मैं चाहता हूँ आपको आउटपुट भी पूरा मिले। तो इसके लिए अगर आप पहले से उन चीज़ों को पढ़ेंगे, यहाँ क्लास के बाद जाके वापस उसको पढ़ लेंगे तो आपको ले लेना चाहिए। मेरी पर्सनल एडवाइस ये है, कुछ दिनों बाद ये आना शुरू हो जाएगा, बाकी आपकी इच्छा है, ऐसा कुछ है नहीं कि ज़बरदस्ती लेना, क्योंकि इसके बाद फिर आपको पीडीएफ के लिए भी परेशान नहीं होना पड़ेगा कि क्लास की पीडीएफ डालो या हर दिन का सॉल्यूशन डालो, क्योंकि सारा सॉल्यूशन इसमें है, वही सारा कंटेंट है, उसी पे आधारित क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं। तो आने वाले दो चार दिन में ये आपको मार्केट में मिलना शुरू हो जाएगा। तो आज की क्लास रखते हैं यहीं तक, अब मिलते हैं अगली क्लास में। धन्यवाद।